नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News, मैं हूं निधि आपके साथ। सोशल मीडिया अब राजनीति में भी अहम भूमिका निभाते नजर आ रहा है। जी हां, जाकिर नाइक की एक ट्वीट ने कई तरह की राजनीतिक हलचलें पैदा कर दी। आपको बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह भी अब इस पूरे मामले को लेकर BJP को घेरते नजर आ रहे हैं। चलिए इसी को लेकर चर्चा करते हैं हमारे संवाददाता कृष्णा से। कृष्णा, बताएं क्या कुछ अपडेट्स हैं?
निधि, एक एक बार फिर जाकिर नाइक को लेके जो है भारत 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 में सियासत तेज हो, हो गई है। आपको बता दें कि जाकिर नाइक एक विवादास्पद धार्मिक इस्लामिक गुरु हैं। वो इस्लाम को लेके, इस्लाम धर्म पे वो व्याख्यान देते रहते हैं। उनका आ, माना जा रहा है कि उन, उनका पूरे दुनिया में करीब लाखों की संख्या में उनके फॉलोअर्स हैं। और उनको लेके उन्होंने बीते दिनों पहले एक ट्वीट किया था जिसमें उन, उन, उन्होंने ये दावा किया था कि पीएम मोदी के एक दूत ने उनसे संपर्क किया था कि वो कश्मीर से जो धारा 370 जो सरकार ने हटाया है उसका वो समर्थन करें, तो बदले में जो है सरकार जो है उनको भारत में वापसी करने में सहायता करेगी। तो इस ट्वीट को लेके जो है दिग्विजय सिंह ने पीएम मोदी और अमित शाह पे निशाना साधा है कि अगर अगर जाकिर नाइक ने ये ट्वीट अगर जाकिर नाइक ने ये ट्वीट आ, सही नहीं किया है तो सरकार की तरफ से इसका अभी तक खंडन क्यों नहीं हुआ है। तो इसको ले लेके एक बार फिर देश में जो है जाकिर नाइक को लेके सियासत तेज हो गई है। जाकिर नाइक वो शख्स हैं जिनके खिलाफ बहुत ही गंभीर आ, वो आरोप लगे हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि उनके कई उपदेश के कारण, वो एक इस्लामिक उपदेशक हैं, के कारण बांग्लादेश में, लंदन में कई जगह जगह पे बम धमाके हुए हैं, उनमें जो है इनके जो अनुयायी हैं उनका हाथ रहा है। तो हालांकि जाकिर नाइक लगा, लगातार कहते आ, आ, आ रहे हैं कि उनका इससे कोई संबंध नहीं रहा है, उनके उपदेश से इस आ, इसका कोई वास्ता इसके, इसका कोई वास्ता नहीं है। उनके जो उपदेशक हैं, मतलब उनके जो अनुयायी हैं, उनके उपदेश को किस तरह से ले लेते हैं ये उन पर डिपेंड करता है। तो कुल में तो, तो कुल मिला के एक बार फिर जो है जाकिर नाइक को लेकर जो सियासत तेज़ हो गई है। जाकिर नाइक 2016 से भारत से बाहर चल, चल रहे हैं, क्योंकि 2016 में उस समय बांग्लादेश में जो एक बम धमाका हुआ था उसके बाद से शक की सुई उन पर घूमी थी और और ऐसा लग रहा था कि भारत में सरकार उन, उनको गिरफ्तार कर सकती है। इसके बाद उन्होंने देश छोड़ के वो मलेशिया में शिफ्ट हो गए और भारत सरकार बीते कई समय से उनके प्रत्यर्पण की कोशिश कर रही है।
जी, तो अभी देखा जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने इस ट्वीट का खंडन क्यों नहीं किया, इस बात को लेकर BJP को घेरा है पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने। तो क्या BJP की ओर से किस तरह की प्रतिक्रिया आ रही है, क्या, क्या कुछ सफाई दी है BJP ने?
निधि, मैं आपको तो बता दूं कि जाकिर नाइक को लेके हमेशा BJP कांग्रेस पे हमलावर रही है। BJP और ऐसी कई बार देखा भी गया है कि दिग्विजय सिंह जाकिर नाइक के कई समारोह में गए जा भी चुके हैं। इसको लेके BJP ने उस वक्त काफ़ी निशाना साधा था कि कांग्रेस और दिग्विजय सिंह का जाकिर नाइक के साथ संबंध है। हालांकि दिग्विजय सिंह सिंह ने कहा था कि उनका जाकिर नाइक से एक, एक जो सामान्य सा संबंध है, उनकी जो कोई जो कट्टरवादी गतिविधियां हैं उनका इससे कोई लेना देना नहीं है। तो वहीं अब BJP ने इस पर पलटवार करते हुए कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि दिग्विजय सिंह मिथ्या प्रचार फैला रहे हैं, अफवाह फैला रहे हैं, जिससे देश में एक वातावरण प्रदूषित होगा। वहीं पूर्व मुख्य, मुख्य, मुख्यमंत्री उमा भारती ने भी बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि जो ये सभी जानते हैं कि दिग्विजय सिंह का जाकिर नाइक के साथ संबंध रहा है, इस ए, और इस तरह ये फिर से ये झूठा बयान देके, देके वो क्या साबित करना चाहते हैं। और उन्होंने बो-, बोलते बोलते एक विवादित बयान भी दे दिया और क्या कहा कि दिग्विजय सिंह पाकिस्तान परस्त हैं, उनकी वो हमेशा ऐसी बयानबाजी देते रहते हैं जो सीमा पार के लोगों के भाषा से मिलती है। तो इसको ले लेके एक बार फिर जो है देश में जो है सियासत फिर से गर्मा गर्मा गई है। BJP शुरू से ही जाकिर नाइक को लेके हमलावर रहती थी कांग्रेस पे। अब जो है कांग्रेस जो है खास करके दिग्विजय सिंह सिंह ने जो है जाकिर नाइक के एक ट्वीट को लेके पीएम मोदी और अमित शाह को कटघरे में खड़ा करने की कोशिश की है और उनसे मांग रहे हैं कि आप इस पे अपना स्पष्टीकरण अभी तक क्यों नहीं दिया है।
जी, तो कांग्रेस मांग कर रही है स्पष्टीकरण की, वहीं BJP साफ तौर पर कर रही, कह रही है कि ये कांग्रेस की ही रणनीति है, भ्रम फैलाने की कोशिश की जा रही है, गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि सच क्या है और आगे किस तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आती है, ये तमाम अपडेट्स हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल कृष्णा, इन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। MP News पर खबरें लगातार जारी है, आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए MP News. धन्यवाद। एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News टीवी के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।